दमश्कार दोस्तों स्वागत है हमारी यूटूब चैनल में दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं तुला रासी के महारासी फल के बारे में कि यह दिन तुला रासी वालों के लिए कैसा रहेगा किन कीन चीजों से इनको फाइदा होगा और किन चीजों से इ केरियर के सा रहेगा बिजनेस और बैपार के सा रहेगा और स्वास्ते की महतवपुन जानकारी इस वीडियो में देंगे और साथ में बताएंगे कि आपका शुबरंग और सुबंग क्या है दोस्तों वीडियो के अंत में हम आपको गुपाई बताएंगे जिससे आप अपन जिससे समय समय पर हमारे नीव वीडियो आप तक सबसे पहले पहुंच सके तो चलि दोस्तों बात करते हैं कि कैसा रहेगा तूला रासी वालों के लिए आज का दिन सबसे पहले बात करते हैं किया आज आपके लिए पोजिटिव रहने वाला है दोस्तों आज आपके कोई महतपून एक्छा पूर्ती होने की प्रवल शाव होना है साथी अनुविव और जिम्मेदार यहनों का मारदर्सन भी मिलेगा जीवन की वारिकिया पर गंभिरता से मुल्लेकान करेंगे तदा यह परिवर्तन आपके जीवन में खुसियान लेकर साथी आर्थिक परिशानियों से कुछ हद तक निजात मिलेगी यह समय अपने व्यक्तिकत दिन को वैस्तित रखें दोस्तों काफी समय से रुकोवे कार्यों में अज गति आएगी और अपनी परिवारिक जिम्मेदारियां का निर्वाहन करन में समक्ष भी रहेंगे और दे सबस्तमण लागन शिक अंजाम देने से आपको बहुत ही अनुकुल पर मं हासील को हंगे साथ अपने लकुष को हासिल करने के लिए कि गई महनत के अनुकुल पर नाव मिलने वालें दिल की वजाये डिमाग से निर्णे लें इससे आप अपने कार्य परिवाहन को और अधि आसों से समंदित कोई सुभ समाचार मिलेगा वैस्ता के वावजुद आप अपने लिए और परिवार के लिए समय निकाल लेंगे तदा कुछ परिवारी महतेपुन फैसले लेने में भी आपका विश्यस योगतान रहेगा दोस्ता पिछले कुछ समय में जो काम सोचके रखे अब चालू कर दें आपका अवस्यकार शफल होंगे और एक चमतकारी के रूप में आगे भी बढ़ेंगे तुस्तर इस समय आपका ग्रेसिती उत्तम बनी हुए है आर्थी योजना इसे समंदित कोई लाब आसाने से भली भूती होगा धार्मी तता अद्यादमी गतिविद समंदियों में कुछ समय व्यत्तित करने से आपको शिकुन मिलेगा व्यक्तित में भी निखार आएगा घर के रख रखाव समंदियों जना बन रही है तो वास्तु समस्त नीमों का भी पालन करना उचीत रहेगा अपने किसी खास हुनर को निखारने का प्रयाश करें और अपसी सल्हा मसवराथ वच्चों के लिए समन्दिक किसी समस्या का भी निवारन होगा दोस्तों किसी तरफी दूबीदा के स्टी में परिवार्जनों की शला लेना आपकी परिषानियों को हल करेगा अपके लिए सकारत्र परिवर्तन ला रहा है चर्य उथर पुतल से भी दूस्तों आपके नेगेटिव के परहें बात करें तो दूसरे के मामला में हस्तिश्व करने से बचें और आपने काम से मतलब रखें किसे सारजनिक अस्तल पर बात भी बाद होने जैसी इस्ति बन रही है कुछ में आत्ममनन और चिंतन में भी आवस्य लगाएं घर के सांति पूर्ण तर्की से सुल्जाने का प्रयाश करें दूस्तों कुछ नहीं जिम्यदारियां आने से व्यास्ता बढ़ेगी इसमें कोई नुकसान होने जेस्ति-स्ति बन रही है इसलिए हिसाब किताब समंधिक कारें को सब्धाने से करें वेना बात किसी से वेना उल्जे दूस्तों गुस्य बूत सेतान चीज होते हैं इसको जो यूज करते चलता है वो जिंदिगी में कभी आगे नहीं बढ़ता है इसलिए गुस्य पर काबू करेंगे तो आवसी आप आगे बढ़ेंगे और कोई भी समस्या को आपको जहलना नहीं पड़ेगा युआ वर अपन परवी बरत रहे हैं जिसकी वज़े से इनकी बंते कारों में रुकावटे हा सकती है दोस्तों व्यावसा में इस समय अपने उर्जा और अपने जन संपर को और अधिक विस्तिरित करने में लगाएं आपको कोई नई सूब अपसर प्राप्त होंगे मुश्किलों के वावज है तो व्यावसा समय उल्जे ने अभी बनी रहेगी अनुवी लोगों की सहयोग और मार्दर्शन आपके लिए सहयक रहेगा नोकरी में कारबार बाढ़ाने की वज़े से तनाव रहेगा बेदर होगा कि अपने कारबार को दूसरों के सब बाटने का प्रयाश करें अब कार की शुरुवात करने के लिए भी समय अनुकूल है कोई व्यावसाइब ने लेने में लापरवय ना करें अनता कोई वहत्रिन उपलवदी हाथ से निकल भी सकती है तुस्ता कारशित में इस समय बहुत मेहनत और वैस्ता बनी रहेगी साथ ही आपका प्रभावा दबदब बना रहेगा अपनी कारपनाली में कुछ परिवर्तन लाना जरूरी है सरकारी सेवरात लोगों को ओफिस समंदी किसी बदलाब की सुचना मिल सकती है वेबसाइक परेशनियां धूर होगी कार में गति आएगी करमचारी ता इस्टाफ पूरी महनयोग से कार को गति देंगे किसी अनुभी व्यक्ति से मुलाकात होगा और वेबसाइक जानकारियां का आधान परदान भी रहेगा उन्हीं बात करेते लव लाइफ की परिवारे में सुख़द और प्रेम कुन माहौल बना रहेगा प्रेम समंद में गलत फेमिना उपद न दें दोस्तो दामपत जीवन में उती समानजस रहेगा यूँ आवर व्यक्त के प्रेम समंद में समय नशना करके कारे में पर ध्यान दें दोस्तो व्यक्तिकत गत्रीविदियों के साथ-साथ विवायत समंदों में भी समानजस बना रखना जरूरी है प्रेमी प्रेमिका को डेटिंग करने का बहतरी समय मिलेगा पत्ती पत्नी के बीच खटी मिटी नौक जोंक रहेगी यह आपके प्रेम समंदों पुरागार होंगे पर्णतु मरियादा का ध्यान आवासर रखें दोस्तो घर के सदस्टर के बीच आपसी तालमेल परिवारी वतारन को सुख़त बना कर रखेगा प्रेम समंदों को भी विवा के लिए परिवादी स्युक्रेटि मिल सकती है दोस्तो आपके स्वास्त को लेकर देखा जाए तो पड़ेगा कुछ समय अपने आराम के लिए भी निकालना जरूरी है घर के किसी वारिश सदस्य के स्वास्त का लेकर चिंता रह सकती है उनके इलाज के लिए लापरवाई ना करें दोस्तों किसी बात को लेकर सिर्दर और तनाव रहेगा समासियां को सांती पूरे तरीके से सुल्जाने का प्रयाश करें साथ ही योगा और मेडियसन जैसी गत्ती विदियों पर ही ध्यान दें आपके सरीत तंदुर्स्त और फिट रहेंगे कभी कभी ना करते हैं विचार आपके मनोबल में कमी ला सकते हैं उत्तम परवर्ति की लोंग के साथ कुछ समय आवसे विति जल बेल पत्र या आंकले का फूल चड़ाएं संबार के दिन भागवान भोले नात को घी शकर और गेहों के आंटे का भोग लगाएं इसके बाद उनकी आरती करें दोस्तों आपके घर में किसी के साधी नहीं लग रहे हो या कोई पुराने दिक्कतें चल रहे हो तो दोस्त आज नंदी बाबा को रोटी में गुड मिला के खिलाएं इसे दोस्तों आपकी सभिमानों कामनाय पूर्ण हो जाएंगे दोस्तों आपका भागशाली रंग और भागशाली आंक क्या है दोस्तों आपका भागशाली रंग पीला है और भागशाली आंक आठ है दोस्तों भा झाल झाल